हेलो स्टूडेंट्स, तो देखिए लास्ट क्लास हम लोगों ने अपने चैप्टर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के अंदर डिस्कशन कर लिया था कि कैसे हम लोग एक सेल का ईएमएफ कैलकुलेट करते हैं, क्या इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यूज होती है और क्या उन वैल्यूज का सिग्निफिकेंस होता है। आज हम वहीं से आगे कंटिन्यू करने जा रहे हैं और स्टार्ट करने वाले हैं with relation between Gibbs free energy and EMF of a cell. तो यहाँ पर हम एक सेल की Gibbs Free Energy को उसके से, उसके किसके साथ कनेक्ट करने वाले हैं, ईएमएफ के साथ कनेक्ट करने वाले हैं। देखो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, ये आप ध्यान रखना, हम यहाँ पर जिन भी सेल्स से डील कर रहे हैं वो सभी के सभी आपके रिवर्सिबल सेल्स होते हैं। क्या होते हैं रिवर्सिबल सेल्स? मतलब उनमें जो रिएक्शंस हो रही हैं वो सभी रिवर्सिबल रिएक्शंस हैं, ठीक है। थर्मोडायनेमिक्स में हम लोग ये चीज़ सीख चुके हैं कि किसी भी एक रिवर्सिबल सेल के लिए, रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए, रिवर्सिबल रिएक्शन के लिए, तो अगर आपके पास कोई रिवर्सिबल रिएक्शन हो रही है या कोई रिवर्सिबल प्रोसेस हो रहा है, बेसिकली रिएक्शन नहीं बोल के हम इसे रिवर्सिबल प्रोसेस बोलेंगे, तो रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए जो डेल्टा जी इक्वल टू होता है, ठीक, ये चीज़ हम थर्मोडायनेमिक्स में सीख चुके हैं कि delta G at constant pressure temperature for a reversible process जो होता है वो किसके इक्वल होता है, यूजफुल वर्क या फिर नॉन पीवी वर्क के इक्वल होता है, ठीक। और work done by the system है तो वहां पर नेगेटिव चार्ज आता है। तो देखो वैसे ही हम यहां पर रिलेट करने वाले हैं। हमने सीखा हुआ है कि आपका जो यूजफुल वर्क और नॉन पीवी वर्क होता है वो बेसिकली क्या होता है, इलेक्ट्रिकल वर्क होता है। क्या होता है, इलेक्ट्रिकल वर्क होता है, ठीक है। चलिए ये भी बहुत ही अच्छी बात है। अब आप देखो, मान लो मान लो आपके पास एक सेल है, ठीक है। तो आपने देखा कि आपके पास एक गैल्वेनिक सेल है। तो ये जो गैल्वेनिक सेल है ये क्या कर रहा है, बाहर सर्किट में, है ना, ये एनोड है, ये कैथोड है, तो बाहर सर्किट में ऑब्वियसली ये इलेक्ट्रॉन पास कर रहा है, ठीक है। तो मान लो यहां से एन इलेक्ट्रॉन्स निकले या फिर एन मोल इलेक्ट्रॉन्स निकले। ये मैं आपको सिखा चुका हूं बैलेंसिंग के टाइम पर कि अगर जैसे मान लो हम डेनियल सेल लेते हैं, डेनियल सेल में हमने क्या बोला कि डेनियल सेल में जब ऑक्सीडेशन होता है तो जिंक सॉलिड ऑक्सीडाइज होकर क्या बनाता है, Zn2 plus aqueous plus two electron. तो आप देख सकते हो कि एक मोल जिंक के लिए यहां पर क्या होते हैं, दो मोल इलेक्ट्रॉन रिलीज होते हैं। सिमिलरली जब यहां पर कॉपर रिड्यूस होगा तो Cu2 plus aqueous दो इलेक्ट्रॉन गेन करके क्या बना लेगा, Cu solid. तो यहाँ एक मोल कॉपर के लिए दो मोल इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, एब्जॉर्ब होते हैं। तो ओवरऑल एनोड से कैथोड दो मोल इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर हुआ है। बोले ये बात आप समझते हैं? अच्छा ये बात आप समझते हैं तो आप कुछ चीजें और मैं आपको बताता हूँ, ये आपको कॉपी करने की जरूरत नहीं है, तो इसे हम हटा सकते हैं और नॉर्मली अब हम बात कर सकते हैं यहाँ पर।
ठीक है, तो बहुत ध्यान से देखें और अब आप समझे चीज़ों को। अगर मैं आपसे बात करूं charge of one mole electrons, ये आपके आगे चल के इलेक्ट्रोलिसिस में भी काम में आएगा। तो charge of one mole electrons जो होता है वो आप कैलकुलेट करोगे ना, भाई एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है one point six into ten to power minus nineteen coulombs. उसको आप एन ए से मल्टीप्लाई कर दो तो आपको एक वैल्यू मिलती है nine six five double zero coulombs, जिसे हम लोग वन फेराडे के नाम से जानते हैं और इसे हम एफ से डिनोट करते हैं। तो बेसिकली एक मोल इलेक्ट्रॉन्स का चार्ज वन फेराडे है। अब मान लो एक सेल के अंदर एन मोल इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर हुए, कहां से, एनोड से कैथोड पर। So so if if N mole electrons n mole electrons are transferred from from anode to cathode, then then बताओ चार्ज सप्लाइड जो है या चार्ज ट्रांसफर्ड जो है, जो भी आप बोलना चाहो, तो चार्ज ट्रांसफर्ड कितना होगा? हाँ, n into F होगा, n Faraday. भाई एक मोल इलेक्ट्रॉन का चार्ज एक फेराडे है तो n मोल इलेक्ट्रॉन्स का चार्ज कितना होगा? n Faraday होगा। बोले चीज में आपको क्लैरिटी, आपको समझ में आता है। अब अगर चार्ज n Faraday है तो आप बहुत सिंपल सी बात एक देख सकते हो यहां पर, क्या कि वर्क डन जो होगा, work done in transferring the charge, ऐसा बोल सकते हो, एनोड से कैथोड, तो भाई वर्क होता है Q into we, तो चार्ज तो कितना है N into F into voltage जो होगा वो EMF of cell के बराबर है, बट वर्क डन यहां पर क्या होगा, बाय सेल, तो बाय सेल होगा तो ये नेगेटिव साइन के साथ आएगा। सो वर्क डन जो होगा वो किसके इक्वल हो जाएगा, minus N F E cell के, है ना, work done by the cell है और यही आपका इलेक्ट्रिकल वर्क है, तो इसको आप डेल्टा जी के इक्वल कर सकते हो। यानी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि किसी भी गिवन सेल के लिए जो सेल रिएक्शन है उसके जो डेल्टा जी की वैल्यू होगी वो किसकी इक्वल होगी, minus N F E cell के। और यही चीज अगर आप स्टैंडर्ड कंडीशंस पे लगा दो तो बताओ किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, delta G naught will be equal to क्या बन जाएगा, minus N F E naught into cell. तो सबसे पहले चीज तो आपके समझ में आनी चाहिए कि एक गैल्वेनिक सेल के अंदर जो सेल रिएक्शन हो रही है उस रिएक्शन का जो Gibbs free energy चेंज है हम उसको ईएमएफ से डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं। ये नॉन स्टैंडर्ड कंडीशंस पर है और ये कहां पर होगा, स्टैंडर्ड कंडीशंस पर होगा। और एक बार आप इन दोनों को रिलेट कर पा रहे हो तो फिर आप फिर आप यहाँ पर थर्मोडायनेमिक्स के हर एक कंसेप्ट को लगा सकते हो। आप जानते हैं कि एक स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होने के लिए डेल्टा जी की वैल्यू क्या होनी चाहिए, हाँ नेगेटिव होनी चाहिए, तो हम वो कंडीशंस यहाँ पे लगा सकते हैं। अब देखिए आप सिंपल बोल सकते हैं If, if delta G is less than zero है, मतलब डेल्टा जी अगर लेस देन जीरो है तो डेल्टा जी इक्वल टू है minus N F E cell. अगर डेल्टा जी नेगेटिव है तो बताओ ई सेल की वैल्यू कैसे आने वाली है, पॉजिटिव आने वाली ना। तो अगर ई सेल पॉजिटिव आया तो हम यहाँ पर बोल सकते हैं कि आपकी जो सेल रिएक्शन है, सेल रिएक्शन वो क्या होगी, स्पॉन्टेनियस होगी। So cell reaction is spontaneous. Similarly, similarly अगर डेल्टा जी की वैल्यू पॉजिटिव आ जाए तो ऑब्वियसली उस केस में रिएक्शन नॉन स्पॉन्टेनियस होगी, तब ई सेल नेगेटिव आ जाएगा। और इसका सिग्निफिकेंस क्या हुआ कि आपकी जो सेल रिएक्शन है वो कैसी होगी, नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। कैसी होगी, नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। और वहीं, वहीं अगर आपके पास डेल्टा जी जीरो आ जाए, डेल्टा जी जीरो आ जाए तो बताओ ई सेल की वैल्यू भी क्या आ जाएगी, जीरो। और इस टाइम पर आपका सेल होगा वो सेल रिएक्शन कहां पर होगी, cell reaction is at equilibrium. तो सबसे पहले तो आपको ये चीज समझनी चाहिए कि एक बार हमने डेल्टा जी और ई सेल को रिलेट कर लिया है तो हम स्पॉन्टेनिटी, नॉन स्पॉन्टेनिटी और इक्विलिब्रियम कंडीशंस को आसानी से डिफाइन, डिफाइन कर सकते हैं। दूसरी चीज आप ये भी देख सकते हो, ये नॉन स्टैंडर्ड कंडीशंस पर है। अगर इक्विलिब्रियम स्टैंडर्ड कंडीशंस पर आया तो डेल्टा जी नॉट के लिए क्या होगी, जीरो। आप ध्यान रखना इक्विलिब्रियम पर डेल्टा जी नॉट जीरो नहीं होता। कौन जीरो होता है, डेल्टा जी। पर डेल्टा जी नॉट तो एक फिक्स्ड वैल्यू है जो स्टैंडर्ड कंडीशन पे आपको मिलेगी। तो अब हमेशा ध्यान रखना, अगर इक्विलिब्रियम स्टैंडर्ड कंडीशंस पर आया है तो ही डेल्टा जी नॉट जीरो होगा या फिर ई नॉट सेल जीरो होगा, अदरवाइज इक्विलिब्रियम पर ये जीरो नहीं होते हैं। तो आप ध्यान रखें, इंपॉर्टेंट है, कुछ लोग उसमें गलती कर देते हैं कि डेल्टा जी नॉट और E naught cell is not zero at equilibrium, correct? And, uh, they will be zero, they will be zero only if, only if equilibrium is attained, only if equilibrium is attained at standard conditions. तो अगर इक्विलिब्रियम स्टैंडर्ड कंडीशन पर आया है तो ही सिर्फ वो क्या होंगे, जीरो होंगे, अदरवाइज वो कभी भी जीरो नहीं होंगे। तो इस चीज का आप जरूर ध्यान रखें, इंपॉर्टेंट है। अब देखो हमने सीख लिया है कि कैसे हम लोग डेल्टा जी और ई सेल को रिलेट कर सकते हैं और कैसे हम स्पॉन्टेनिटी कंडीशन को डिफाइन कर सकते हैं। तो हम यहाँ से बढ़ रहे हैं आगे और हम डेराइव करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इक्वेशन जिसका नाम है nernst equation, जो कि इस चैप्टर की बैकबोन है। आगे आप जो भी कुछ पढ़ने वाले हो nernst equation के ऊपर ही बेस्ड है और उसके बिना आप उससे डील नहीं कर सकते हैं। तो I hope आप लोगों ने कॉपी कर लिया होगा। डन। चलिए तो बढ़ते हैं आगे और स्टार्ट करते हैं विद nernst equation.
For a reversible cell. ठीक है, हमारे सिलेबस में रिवर्सिबल सेल, ये दो तरह के सेल होते हैं, एक रिवर्सिबल सेल होता है और एक इरिवर्सिबल सेल होता है। तो रिवर्सिबल सेल बेसिकली जहां पर क्या हो रहा है, रिवर्सिबल प्रोसेस चल रहा है, ठीक है, और इरिवर्सिबल सेल जिसमें आप बेसिकली जो प्रोसेस होगा वो इरिवर्सिबल होगा, और इसका मतलब रिचार्जेबल और डिस्चार्जेबल से, मतलब रिचार्जेबल और नॉन रिचार्जेबल से ना लें, वो अलग चीज़ होती है। रिवर्सिबल सेल जहाँ पे जो प्रोसेस है वो रिवर्सिबल है, स्लोली प्रोसेस चल रहा है, ठीक है, और या आप ऐसा बोल सकते हो वहाँ पे जो रिएक्शन है अभी फॉर the time being, जो सेल रिएक्शन है वो कैसी होगी, रिवर्सिबल होगी। आप सेल को रिवर्स कर सकते हो, मतलब आपने पोलैरिटीज चेंज की तो सेल की वर्किंग उल्टी हो जाएगी। तो इसका हमारा ये इसका सिग्निफिकेंस है चलते फिरते वर्ड्स में, तो अभी ज़रूर ध्यान रखें हमारे सिलेबस में सिर्फ और सिर्फ कौन से सेल्स हैं, रिवर्सिबल सेल्स। हम जो भी सेल यहाँ पढ़ेंगे वो सभी के सभी रिवर्सिबल होंगे और उनकी जो सेल रिएक्शंस होंगी वो भी रिवर्सिबल होंगी, ठीक है। तो मान लो आपके पास एक रिवर्सिबल सेल है जिसके अंदर एक सेल रिएक्शन है, for reversible cell reaction, cell reaction है let's say N1A gives N2B, कुछ इस तरह की रिएक्शन हम लोग लेते हैं, ठीक है। और मान लो A से B जाने में N मोल इलेक्ट्रॉन्स का एक्सचेंज हुआ है, कितना एक्सचेंज हुआ है, N मोल इलेक्ट्रॉन्स का एक्सचेंज हुआ है। तो अगर आप इस रिएक्शन के लिए बात करो तो हमने थर्मोडायनामिक्स में सीखा हुआ है कि भाई इस रिएक्शन के लिए अगर हम डेल्टा जी लिखें तो डेल्टा जी इक्वल टू क्या बनेगा, delta G naught plus R T L N Q. क्या बनेगा, delta G equal to delta G naught plus R T L N Q. अब जो चीज़ मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में पढ़ाई थी वो यहाँ पर अब काम में आएगी, इसीलिए मैंने फर्स्ट लेक्चर में आपको सिखाया था, जब बैलेंसिंग सिखाई थी, एन निकालना सिखाया था, रिएक्शन क्वेश्चन क्यू लिखना सिखाया था। अब ये भी थोड़ी देर पहले आपने पढ़ा कि डेल्टा जी की जगह आप क्या लिख सकते हो, minus N F E cell लिख सकते हो। डेल्टा जी नॉट की आप क्या लिख सकते हो, minus N F E naught cell plus ये क्या बन जाएगा, आर टी एल एन क्यू बोलो बनेगा। तो आप क्या करो, माइनस एन एफ को कॉमन करके डिवाइड करो, तो इक्वेशन क्या बनेगा देखो, E cell is equals to E naught cell minus R T upon N F into L N Q. अगर आप एल एन को लॉग में बदलो तो यहाँ पर इंटू two point three zero three और आ जाएगा, तो E cell is equals to क्या बन गया देखो, E naught cell minus two point three zero three into R T upon N F into क्या बन जाएगा ये लॉग क्यू, बोलो बनेगा। अभी ये जो एक्सप्रेशन है आपका ये हर टेम्परेचर पर वैलिड है, हर टेम्परेचर पर। अब अगर हम यहां पर वैल्यूज रख दें, हम बात कर लें एट 25 डिग्री सेल्सियस इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में टेम्परेचर स्पेसिफाइड नहीं है तो आपको उसे कितना लेकर चलना है, 25 डिग्री ही लेकर चलना है। कितना लेकर चलना है, 25 डिग्री सेल्सियस आपको टेम्परेचर लेकर चलना है। और आप ध्यान दें एन, एन तो एन है, एफ की वैल्यू आप जानते हो, तो टेम्परेचर रख दिया 25 डिग्री मतलब 298 केल्विन, आर की वैल्यू आपको पता होती है। तो ये जो सारी वैल्यूज हैं ये फिक्स्ड वैल्यूज हैं। जैसे आप इन सबको रख के यहाँ पे वैल्यू कैलकुलेट करते हो आपका फाइनल इक्वेशन बनता है E cell is equals to E naught cell minus zero point zero five nine one upon N log Q. और ये जो आपके पास एक्सप्रेशन बन के आया इसी को हम लोग बोलते हैं Nernst equation for a reversible cell. और ये आपको याद रखना है। ऑब्वियसली दिख रहा है वैल्यू 0.059 है, इसको हम 0.06 यूज किया करेंगे कैलकुलेशन के लिए, बट एग्जैक्ट वैल्यू जो है वो आपको पता होनी चाहिए 0.0591 अपॉन एन लॉग क्यू। तो ये जो इक्वेशन है ये एक रिवर्सिबल सेल के लिए nernst equation कहलाता है। इस रिएक्शन के लिए अगर आप क्यू लिखना चाहते हैं तो इस रिएक्शन के लिए क्यू क्या बनेगा मैं आपको सिखा चुका हूं, concentration of B to the power N two upon concentration of A to the power N one. पहली चीज nernst equation क्या होता है, फिर आप उस पर कंडीशंस लगाते हैं। ये आपके पास नॉर्मल नॉन इक्विलिब्रियम कंडीशंस पर है। अगर इक्विलिब्रियम आ जाए, एट इक्विलिब्रियम, एट इक्विलिब्रियम, तो आपको दिख रहा है हम बहुत अच्छे से केमिकल इक्विलिब्रियम में भी पढ़ चुके हैं कि इक्विलिब्रियम पर Q की वैल्यू के इक्विलिब्रियम के इक्वल हो जाती है और इक्विलिब्रियम पर E सेल कितना हो जाएगा, जीरो। तो जैसे आप ये वैल्यूज यहां रखेंगे, देखो आपका इक्वेशन बनेगा zero is equals to E naught cell minus, minus क्या बनेगा zero point zero five nine one upon N log Q की जगह आप लिखोगे के इक्विलिब्रियम। तो यहां से एक और सिंपल चीज आपको दिख रही है, ई नॉट सेल को आप डायरेक्टली किससे रिलेट कर सकते हो, point zero five nine one upon N log K equilibrium. तो इस तरह से आप इस रिवर्सिबल रिएक्शंस के लिए इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू भी कैलकुलेट कर सकते हो, कर सकते हैं ना। और आप देखो यहां पर Q, ध्यान देना, जब इक्विलिब्रियम नहीं आया तो ये हम सब केमिकल इक्विलिब्रियम में सीख चुके हैं, जब तक इक्विलिब्रियम नहीं आया तब तक Q की वैल्यू बदलती रहेगी। बताओ Q की वैल्यू बदलती रहेगी तो E सेल की वैल्यू बदलती रहेगी। तो यहां पर आप देखो ऐसे क्वेश्चन कभी नहीं पूछे गए हैं। हम यहां पर चाहें तो एक ग्राफ प्लॉट कर सकते हैं, किस किस के बीच में, ई सेल और लॉग क्यू के बीच में। तो आपको दिख रहा है ग्राफ कैसे बनेगा, y equal to C minus M X, यानी ग्राफ बनेगा एक स्ट्रेट लाइन जिसका इंटरसेप्ट ई नॉट सेल के बराबर होगा और इसकी जो स्लोप है वो minus zero point zero five nine one upon N के बराबर होगी। ध्यान दें, ग्राफ ऐसा भी बन सकता है या फिर ग्राफ कुछ इस तरह का भी बन सकता है। आ, पहले तो मैं इसको नीचे एक्सटेंड कर लूं, और ग्राफ कुछ ऐसा भी बन सकता है। उस केस में क्या होगा, ई नॉट सेल नेगेटिव होगा, ये ग्राफ कब है? जब ई नॉट सेल कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। इस ग्राफ की जो स्लोप है वो कितनी होगी, minus zero point zero five nine one upon N के इक्वल होगी। समझ पा रहे हैं मेरी बात को? तो इस तरह से आप ये ध्यान रखें, ऐसे ग्राफ के ऊपर कभी क्वेश्चन नहीं पूछे गए तो इससे आपसे ग्राफ बनवा सकता है और उसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन भी पूछ सकता है। तो ये है हमारा nernst equation. एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको यहाँ सिखाना चाहता हूँ, ध्यान दें। अभी हम क्वेश्चंस भी करने वाले हैं, बट आप पहले ही आगाह कर दूं, सतर्क कर दूं कि कई बार क्वेश्चन में आप सिर्फ ई नॉट सेल निकाल पाएंगे, ई सेल नहीं निकाल पाएंगे, और कई बार आप ई सेल निकाल पाएंगे। तो ध्यान से सुनना, जब आप ई सेल निकाल सकते हो, आपके पास इतना डेटा है क्वेश्चन में कि आप ई सेल निकाल सकते हो, तो आप ई सेल निकाल कर ही रिएक्शन की स्पॉन्टेनिटी चेक करोगे, ई नॉट सेल से नहीं बताओगे। लेकिन आपके पास इतना डेटा ही नहीं कि आप ई सेल निकाल पाओ, तो फिर आप ई नॉट सेल के लिए निकालोगे और वहीं से रिएक्शन की स्पॉन्टेनिटी की बात करोगे। तो ये आप ध्यान रखना। इसको मैं क्या बोलूं, नोट ही बोल देते हैं। आप यहाँ पे लिख दें कि the spontaneity of cell reaction, the spontaneity of cell reaction of cell reaction should be checked, should be checked by E cell only. If, if data is not available, then, then you have to check with E naught cell. तो इसका मतलब क्या है वो मैं आपको भी क्वेश्चंस के थ्रू समझा दूंगा। तो एक बार आप इसे कॉपी कर लो। अब आपको nernst equation लिखना सिखाता हूं कि कैसे हमें गिवन सेल के लिए या रिएक्शन के लिए nernst equation को यूज, छोटे छोटे स्टेप्स हैं, अभी आप उनको स्टेप वाइज सीखोगे, फिर एक दो लेक्चर में यूज करते करते आपको खुद ही समझ में आएगा, कुछ याद रखने का नहीं। तो ऑब्वियसली कुछ भी याद रखने का नहीं है, जो सीखा है बस उसी को अप्लाई करना है। तो कॉपी करो, फिर स्टार्ट करते हैं। तो अब देखिए किसी भी सेल के लिए आपको nernst equation कैसे लिखना है वो चीज़ हम लोग यहाँ पर सीखते हैं। तो इसके लिए मैं एक सिंपल सा कोई एक सेल ले लेता हूँ। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो आपको एक सेल दिया हुआ है, चलो डेनियल सेल का एग्जाम्पल लेते हैं। तो डेनियल सेल होता है Zn give Zn two plus aqueous, ठीक है, और साथ में आपको दिया हुआ है ये cathode Cu two plus aqueous changes to Cu solid, ठीक है। मान लो इसकी कंसंट्रेशन दी हुई है आपको 0.2 मोलर, उसकी दी हुई है 0.1 मोलर। साथ ही साथ आपको ई नॉट वैल्यूज दी हुई है, E naught value Zn two plus changes to Zn की दी हुई है which is minus zero point seven six volt, और आपको E naught value C U two plus changes to C U की दी हुई है जो कि है 0.34 वोल्ट, ठीक है। आपको ये बताना है कि सेल रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगी या नहीं और इस सेल का ईएमएफ कितना होगा, ठीक है। दो चीजें आपको बतानी। तो आप देखो, सॉरी, आप ये देखो कि यहाँ से आप ई नॉट सेल निकाल सकते हो। मोस्टली क्या होता है, मोस्टली, बट हर बार ऐसा जरूरी नहीं है, ई सेल और ई नॉट सेल का साइन सेम ही आता है। क्यों आता है वो भी आप देख लोगे, लेकिन फिर भी अगर आपको डेटा दिया हुआ है तो आपको पहले ई सेल ही निकालना चाहिए, वरना आप गलती भी कर सकते हो। खैर छोड़ो, क्या करेंगे तो अगर हमें nernst equation लगाना है तो हमें छोटे छोटे स्टेप्स फॉलो करने हैं। सबसे पहला स्टेप क्या है, रटना नहीं है इनको, बस अभी इनिशियल स्टेज के लिए है। रटना कैसे चला आपको, राइट और बैलेंस्ड सेल रिएक्शन। तो सबसे पहले आप एक बैलेंस्ड सेल रिएक्शन लिखोगे। क्या लिखोगे? सेल रिएक्शन लिखोगे। तो क्या करना है, कुछ भी नहीं, देखो बहुत सिंपल सी बात है। आ, आप एनोड की रिएक्शन लिखो तो एनोड पर ऑक्सीडेशन होगा, तो एनोड पर जो Zn solid है बताओ वो ऑक्सीडाइज होकर क्या बनाएगा, Zn2 plus aqueous plus two electron ये लूज कर देगा। ऐसी कैथोड, कैथोड पर क्या होगा, रिडक्शन होगा। सो कैथोड पर जो Cu2 plus aqueous है वो दो इलेक्ट्रॉन गेन करके क्या बनाएगा, Cu solid बनाएगा बनाएगा। अब आप इन दोनों रिएक्शंस को ऐड करो, तो जैसे आप इन दोनों रिएक्शंस को ऐड करोगे, देखो ये दो इलेक्ट्रॉन से दो इलेक्ट्रॉन कैंसिल होंगे, नेट रिएक्शन क्या बनेगी, नेट रिएक्शन बनेगी Zn solid plus Cu2 plus aqueous gives what, ये आपको देगा Zn2 plus aqueous plus Cu solid. तो सबसे पहला काम आपको एक बैलेंस सेल रिएक्शन लिखनी है। इस रिएक्शन के लिए आप इलेक्ट्रॉन एक्सचेंज यानी N के लिए निकाल लो, वो आपको 2 दिख रही है, दो मोल इलेक्ट्रॉन एक्सचेंज हुए हैं। फर्दर आप इस रिएक्शन के लिए Q calculate कर लो, Q तो Q क्या होगा, वो सारे स्टेप मैंने एक साथ लिख दिए तो आप स्टेप हटा दो, दिख रहा है आपको। पहला काम बैलेंस रिएक्शन लिखना है, दूसरा काम N निकालना है, तीसरा Q लिख लो। तो देखो ये सॉलिड, ये सॉलिड, Q क्या बनेगा, Q बनेगा concentration of Zn2 plus upon साथ में बनेगा concentration of Cu2 plus. तो concentration of Zn2 plus आपको कितनी दी हुई है, देखो 0.2 मोलर, और concentration of Cu2 plus कितनी दी हुई है, 0.1 मोलर। तो 0.2 अपॉन 0.1, 2 बाय 1 की वैल्यू कितनी हो गई, 2। Q आ गया। एक और चीज जो आपको कैलकुलेट करनी है वो है E naught cell. E naught cell तो ये तो हम लोग अच्छे सीख चुके हैं कि किसी भी सेल का जो EMF होता है वो होता है E naught of cathode minus E naught of anode. और यहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ कौन सी वैल्यूज यूज करते हैं, एसआरपी वैल्यूज यूज करते हैं। तो देखो कैथोड कौन बना है, कॉपर। तो कॉपर का यहाँ ध्यान देना, हमेशा ध्यान देना कि एसआरपी दिया है, दिया है, तो कॉपर का एसआरपी हो गया 0.34 वोल्ट माइनस एनोड, एनोड के लिए वैल्यू दी हुई है माइनस पॉइंट सेवन सिक्स, तो ऐड करो तो ओवरऑल वैल्यू आपको मिल जाएगी 1.1 वोल्ट। तो ये आ गया ई नॉट सेल, बस सब कुछ आ गया। अब तो आपको nernst equation वैल्यू रखनी है। तो nernst equation क्या होता है, E cell is equals to E naught cell minus 0.0591 upon N लॉग क्यू। तो रखो वैल्यूज, ई सेल आपको कैलकुलेट करना है, ई नॉट सेल की वैल्यू 1.1 वोल्ट है, माइनस इसको 0.06 बाय एन के लिए रहा हूं 2, और लॉग क्यू, देखो लॉग क्यू की वैल्यू कितनी आ रही है 2। तो मैं आपसे कह रहा था कि ई सेल और ई नॉट सेल की वैल्यूज मोस्टली सेम, मतलब जो साइन है वो मोस्टली सेम आता है। क्यों? क्योंकि देखो ये जो वैल्यू दिख रही है बहुत छोटी वैल्यू होती है, जब तक ये लॉग के अंदर की वैल्यू 10 की पावर्स में नहीं जा रही, बहुत बड़ी पावर्स में, तब तक साइन चेंज नहीं होता, लेकिन हो तो सकता है ना, समझ रहे हो। अभी तो क्या ये वैल्यू बहुत छोटी आने वाली है, देखो 0.03 और लॉग 2 होता है 0.3, 0.3 इंटू 0.03 ये वैल्यू आएगी 0.009, बिल्कुल आएगी ना। तो अब देखो जो E cell, E naught cell का साइन है 1.1 वोल्ट, वही ई सेल का भी साइन है, तो आने वाला है, बट स्टिल आपको तो एग्जैक्ट वैल्यू निकालनी आनी चाहिए। तो यहां से आपको दिख रहा है कि ई सेल इस रिएक्शन का क्या है, पॉजिटिव है। पॉजिटिव है मतलब आपकी सेल रिएक्शन क्या होगी, स्पॉन्टेनियस होगी। क्या होगी, स्पॉन्टेनियस होगी। मान लो, मान लो इसका ई सेल नेगेटिव आ जाता, क्या आ जाता, नेगेटिव, तो उस केस में क्या होता, हम बोलते सेल रिएक्शन नॉन स्पॉन्टेनियस है। तो उससे क्या फर्क पड़ेगा, उससे फर्क ये पड़ेगा कि आपने जो सेल लिखा है वो गलत लिखा हुआ है, उसको उल्टा कर दो, मतलब आपने जिसको एनोड माना उसको कैथोड मानो, इसको कैथोड माना उसको एनोड मानो, तब आपकी सेल रिएक्शन कैसी हो जाएगी, स्पॉन्टेनियस हो जाएगी। तो हम एक्चुअली ई सेल निकाल कर उसका साइन देखकर ये भी पता कर सकते हैं कि हमने जो सेल लिखा है वो सेल करेक्टली लिखा हुआ है या फिर इनकरेक्टली लिखा हुआ है। आई बात समझ में? चलिए।